Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर उभरा हुआ डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप Gents, लेडीज़ और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको छः के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके किसी भी प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। छः के मल्टीपल देखिए, आप इसमें छः फंदे गिन लीजिए, फिर से छः, फिर से छः, बार बार छः छः फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है, छः सिलाइयों का डिज़ाइन है और बारह सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं अट्ठाईस फंदे, छः छः के मल्टीपल करके और चार फंदे एक्स्ट्रा। अब यहाँ पर हमारे डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। तो पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे उतारिए या आप उल्टा बनाइए। इसके बाद हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब धागे को अपनी तरफ कीजिए और चार फंदे उल्टे बनाइए, एक, दो, तीन और ये चार। अब एज स्टिच के बाद दो फंदे सीधे, चार उल्टे, यही डिज़ाइन हमें बार बार रिपीट करना है। तो धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, देखिए एक और ये दो फंदे सीधे हो गए। धागा अपनी तरफ करेंगे, चार उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से यही छह फंदे का डिजाइन बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से हम छह फंदे बनाएंगे, छह फंदे का डिजाइन है, इसमें से हमारे दो फंदे सीधे, देखिए एक और ये दो, और धागे को अपनी तरफ करके चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे। जितने भी फंदे हों, दो सीधे चार उल्टे, दो सीधे चार उल्टे बनाते जाइए। लास्ट में होंगे तीन, इसमें से दो फंदों को हम सीधा बना देंगे और एज स्टिच को उल्टा बुन लेंगे।
अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। जो फंदे सीधी साइड पर उल्टे बनाए वो इधर आपके सीधे होंगे, जो इधर आपके सीधे बने हैं वो उल्टी तरफ आपके उल्टे बनेंगे। तो दूसरी सिलाई आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा एज स्टिच है, उसके बाद ये दो फंदे यहाँ सीधे थे तो इनको हम यहाँ उल्टा बुन लेंगे। अब धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। तो देखिए एज स्टिच के बाद दो उल्टे चार सीधे, यही डिजाइन बार बार रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे। फिर से धागा अपनी तरफ करिए चार फंदे सीधे बनाने के बाद और दो फंदे आप उल्टे बुन दीजिए। फिर धागा पीछे करेंगे, चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब लास्ट में बचेंगे आपके तीन फंदे, दो डिजाइन के हैं और एक एज स्टिच है। इन तीनों को हम यहाँ उल्टा बुन देंगे। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब हमने जैसे ये दो सिलाइयाँ बनाई, सेम हम दो सिलाइयाँ और बनाएंगे। तो थोड़ा सा आप डिजाइन देख लीजिए। पहला फंदा एज स्टिच, उसके बाद धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ और चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए एज स्टिच के बाद दो सीधे चार उल्टे, दो सीधे चार उल्टे, पूरी सिलाई को आप बना दीजिए। तो ये देखिए दो सीधे चार उल्टे, दो सीधे चार उल्टे करते हुए हमने लास्ट तक बुन लिया है। लास्ट में हमारे तीन फंदे हैं, ये दो सीधे हैं और एज स्टिच हमारा उल्टा आ जाएगा। तो तीन सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट होगी। चौथी सिलाई पर आपको सीधे उल्टे फंदे नज़र आने शुरू हो जाएंगे। तो देखिए पहला फंदा एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। उसके बाद ये दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करके चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। बार बार अब आप इसी डिजाइन को रिपीट करते जाइए, दो फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, ऐसे करके आप चौथी सिलाई को बना दीजिए। तो ये देखिए सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाकर मैंने इसकी फोर्थ सिलाई को कंप्लीट कर दिया है। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसको आप उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागे को पीछे करेंगे। ये जो दो फंदे सीधे हैं इसमें से एक को आप ऐसे स्लिप कर लीजिए। अब ये देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन और ये चार, चार आपको इस तरह से ये लाइनें दिख रही हैं। लास्ट वाले छेद में हम ऐसे सिलाई डालेंगे एक फंदा हम इस तरह से एक्स्ट्रा बनाकर लाएंगे। एक्स्ट्रा बना के इन दोनों फंदों को इस सिलाई पर लेंगे, आगे से सिलाई डालकर इन दो का ऐसे हम एक फंदा बना देंगे। अब देखिएगा यहाँ भी हमें एक एक्स्ट्रा फंदा बनाना है, उसी छेद में वापस सिलाई डाल लेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, इसको इस सिलाई पर डाल देंगे, एक ये एक्स्ट्रा वाला और एक ये सीधे वाला। बैक साइड से इन दो फंदों का हम एक फंदा बना देंगे। अब धागा अपनी तरफ करके चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। देखिए एज स्टिच के बाद ये हमारा छः फंदे का डिजाइन बना है। इसी को हमें बार बार रिपीट करना है, तो पूरी सिलाई को आप ध्यान से देखते जाइएगा। देखिए इस एक फंदे को हम ऐसे स्लिप करेंगे, ये देखिए ये जो आपकी हैं यहाँ लास्ट वाला जो छेद आपका होगा इसमें ऐसे सिलाई डालिए, एक एक्स्ट्रा फंदा आप बना लीजिए इसमें से, और ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनेगा इसको आप थोड़ा लूज रखिएगा। और इसे देखिए ये ले लिया और इस सिलाई से ये वाला फंदा भी ले लिया। आगे से सिलाई डालकर इन दोनों का हम एक फंदा ऐसे बना देंगे। अब जिस छेद में से पहले फंदा बनाया उसी में वापस सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और इसको हम इस सिलाई पर डाल देंगे। अब ये एक एक्स्ट्रा वाला और ये सीधे वाला, इन दोनों में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का हम एक फंदा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। तो छः फंदे का डिजाइन हो गया। फिर से यही डिजाइन बनाना है। देखिए धागा पीछे करेंगे, एक सीधे फंदे को हम ऐसे उतार लेंगे। इसके देखिए ऐसे जो हमारा लास्ट का छेद होता है इसमें सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा ऐसे बनाकर लाएंगे, इसको हम इस सिलाई के ऊपर ले लेंगे और ये वाला फंदा आगे से सिलाई डालेंगे और इन दो का हम एक फंदा बना देंगे। अब वहीं वापस सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा हम और बनाएंगे, इसे थोड़ा लूज रखेंगे और इस हाथ की सिलाई पर ले आएंगे। ये एक्स्ट्रा, ये सीधा, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से धागा पीछे कर लीजिए, ये जो दो सीधे हैं एक को स्लिप कीजिए। देखिए इनके बीच में ये जो लास्ट वाला छेद है, ये दोनों ये धागे से आपको दिख रहे हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, चार धागे आपको दिखेंगे। इसके नीचे सिलाई डालिए और एक एक्स्ट्रा फंदा ऐसे बना लीजिए। अब ये एक्स्ट्रा वाला थोड़ा लूज रखिए। फिर ये हम दोनों को ये जो सीधा इस पे लिया था ना, इसको वापस इस सिलाई पर ले आएंगे। आगे से सिलाई डालकर इन दो का हम एक फंदा बनाएंगे, फिर से वहीं से एक एक्स्ट्रा फंदा और बना लेंगे।
इसको इस हाथ की सिलाई पर ले आएँगे, ये एक्स्ट्रा और ये सीधा। बैक साइड से दो का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ और चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को हम पीछे करेंगे, ये लास्ट में दो फंदे सीधे हैं, एक को ऐसे स्लिप कर लेंगे। चार धागे के नीचे से दोनों फंदों के बीचों बीच आपको धागे दिखेंगे, इसके सबसे लास्ट वाले धागे के नीचे से ऐसे एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएँगे, इसे हम थोड़ा लंबा रखेंगे। इस फंदे को भी वापस सिलाई पर ले लेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक करेंगे। अब जहाँ से पहले फंदा बनाया उसी छेद में सिलाई डालिए, एक्स्ट्रा फंदा बुनिए, सिलाई के ऊपर ले आइए और बैक साइड से दो का एक फंदा बना दीजिए। लास्ट का हमारा एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की पांचवी सिलाई कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई है और उल्टी साइड है। इस सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि इस पर भी हमारा डिजाइन बनेगा। देखिए पहला फंदा हमारा एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को हम पीछे कर लेंगे। अब ये एक फंदा हम यहाँ पर सीधा पहले बुन लेंगे। अब हमें इन फंदों को ट्विस्ट करना है। ये वाला जो फंदा है, ये जो चार सीधे इनके बीच में बुना जाएगा, तो इसे आप छोड़ दीजिए। ये सीधे वाले दो फंदों में ऐसे सिलाई डालिए, इसको उतार के फ्रंट वाली सिलाई पर आगे कर दीजिए, इनको पीछे से लाइए और यहाँ पर पहले कीजिए और इन दोनों को आप सीधा बनाइए और ये वाला फंदा भी सीधा। ये सिलाई पूरी सीधी बुनी जाएगी लेकिन फंदे ट्विस्ट करते हुए। अब देखिए ये डिजाइन वाला है, ये दो सीधे वाले हैं। अब ये फंदा यहाँ पर आपको टाइट लग सकता है, इस साइड से इसको थोड़ा खींच के सीधा कर दीजिए। फिर आगे वाली साइड से इस फंदे में आप ऐसे सिलाई डालिए, इन दो को उतारिए और यहाँ डाल दीजिए और इस फंदे को आप यहाँ लेकर आइए। अब देखिए एक, दो और ये तीन, जो तीन ट्विस्ट किए इनको हमने बुन लिया। अब देखिए ये डिजाइन वाला है, ये दो सीधे हैं, इनके बीच में बुना जाएगा ये, तो इसे छोड़कर इन दो फंदों में यहाँ से सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे, फ्रंट वाली सिलाई पर डाल देंगे। इन दोनों को हम यहाँ आगे करेंगे। अब देखिए एक, दो और ये वाला तीन फंदे हमने सीधे बुने। फिर से देखिए ये दो तो सीधे हैं और ये यहाँ डिजाइन वाला है, तो ये डिजाइन वाला अगर टाइट लगे तो ऐसे लूज कीजिए। फिर आगे की साइड से इस फंदे में सिलाई डालिए, ये दो सीधे वाले उतार कर इस हाथ की सिलाई पर कर दीजिए। इनको हम यहाँ लाएंगे और ये वाले तीन फंदे अब सीधे, एक और ये देखिए दो तीन। फिर से फंदे ट्विस्ट करने हैं। देखिए ये डिजाइन वाला इसे छोड़ के ये सीधे वाले जो फंदे इनमें सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे, यहाँ कर देंगे। अब इन दोनों को यहाँ ले आएंगे और ये तीन फंदे अब सीधे, एक, दो और ये डिजाइन वाला तीन। फिर से हमें फंदों को ट्विस्ट करना है। देखिए ये दो सीधे हैं और ये डिजाइन वाला है। ये वाला थोड़ा टाइट लगेगा, ऐसे लूज कीजिए। फिर आगे से सिलाई डालिए, इन दोनों को उतारिए और यहाँ डाल दीजिए और इसको पीछे से लाकर यहाँ आगे कीजिए और इस फंदे को अब आपको सीधा बुनना है। तो ये देख लीजिए, एक, दो और ये तीन, जो फंदे ट्विस्ट किए उनको हमने सीधा बुन लिया। अब ये डिजाइन वाला और ये सीधे वाले, इसको ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे और देखो फ्रंट वाली सिलाई पर ऐसे डाल देंगे। इन दोनों को अब यहाँ पर ले आएंगे। जो तीन ट्विस्ट किए इनको सीधा बुन लेना है, एक, दो और ये तीन। अब ये सीधे वाले हैं और ये डिजाइन वाला है। तो देखिए पहले यहाँ से ऐसे लूज करेंगे, फिर आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो को उतार के यहाँ कर देंगे और इसको हम यहाँ डालेंगे। अब ये एक, दो, तीन। अब लास्ट में बच गए दो फंदे। एक को ऐसे सीधा बुनेंगे, एज स्टिच को आप सीधा बनाइए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की छः सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब हमें बनानी तो यही छः सिलाइयाँ हैं, सिर्फ ये जो डिज़ाइन हमने बनाया दो फंदे सीधे पर, इसकी जगह चेंज होगी। तो यहाँ पर डिज़ाइन की सातवीं सिलाई है, इसे आप ध्यान से देखिए। पहला फंदा एज स्टिच होता है, उसके बाद देखिए एक, दो और ये तीन, तो टोटल आपके यहाँ पर चार फंदे आ जाएंगे। अब हम धागे को पीछे करेंगे। देखिए यहाँ से ये फंदा इधर आया, ये सीधा इधर आया, तो इन दो सीधे फंदों को हम अब बुनेंगे। ये देखिए चार बुनने के बाद एक एज स्टिच, तीन उल्टे, दो फंदे अब सीधे, एक और ये दो, यानी चार उल्टे दो सीधे, वही डिजाइन बन गया है। फिर से हम चार उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, एक, दो और फिर धागा अपनी तरफ करके चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। टाइट हो तो थोड़ा लूज करके बना सकते हो। फिर हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो, और लास्ट में आपके चार फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बना दीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमारे डिजाइन की सातवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई उल्टी साइड पर, जो फंदे इधर सीधे सीधे हैं वो इधर उल्टे, जो इधर हैं वो उधर सीधे। तो आठवीं सिलाई पर देखिए कैसे होगा। पहला फंदा एज स्टिच उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन। एज स्टिच के बाद तीन सीधे, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, एक और ये दो। फिर धागा पीछे और चार फंदे हमारे सीधे आएंगे। फिर धागा अपनी तरफ और ये चार सीधे बुन के आप धागे को अपनी तरफ करके दो फंदों को उल्टा बुन दीजिए। पूरी सिलाई आपने अब ऐसे ही बनाते जाना है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे डिजाइन की आठवीं सिलाई कंप्लीट होगी। नौवीं सिलाई सीधी साइड पर, यहाँ स्टार्टिंग में आपके चार उल्टे दो सीधे, चार उल्टे दो सीधे, नौवीं सिलाई बना दीजिए। दसवीं सिलाई पर फिर आपको जो फंदे सीधे दिखाई दे उनको सीधा बनाइए और जो उल्टे दिखाई दे उनको उल्टा बनाइए। तो इस तरह से आप ये नौवीं और दसवीं दोनों सिलाइयाँ बना दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ये दसवीं सिलाई तक डिजाइन को बना लिया है। अब ग्यारहवीं सिलाई इसकी ठीक पांचवीं सिलाई के जैसे बनेगी। तो देखिए पहला फंदा एज स्टिच है, उसके बाद ये तीन फंदे और उल्टे बुने जाएंगे, यानी यहाँ स्टार्टिंग में हमारे चार फंदे उल्टे आ गए। धागा पीछे करेंगे, ये जो दो सीधे हैं इसमें से एक फंदे को आप स्लिप कीजिए और यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, चार धागे के नीचे से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाकर लाएंगे। अब देखिए एक्स्ट्रा बनाया हुआ इस सिलाई पर ले लिया, इस सीधे को भी वापस सिलाई पर लेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और इन दो का हम एक फंदा आगे से बुन देंगे। ये देखिएगा ये हो गया। अब जहाँ से पहले एक्स्ट्रा फंदा बनाया उसी छेद में सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और थोड़ा सा लूज रखेंगे, सिलाई के ऊपर करेंगे एक एक्स्ट्रा और एक लंबे वाला, बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे। तो चार उल्टे और दो फंदे पर डिजाइन, इसी को बार बार रिपीट करते जाना है। एक दो तीन और ये चार फंदे उल्टे। एक बार फिर से देख लीजिए, इस दो सीधे में से एक को स्लिप किया, ये जो चार बीच में धागे दिख रहे हैं चौथे फंदे के धागे के नीचे से सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बुनकर सिलाई पर ले आएंगे। इन दोनों को देखिए एक्स्ट्रा वाले को भी और सीधे फंदे को भी इस सिलाई पर लेंगे और आगे से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। फिर से उसी छेद में सिलाई डालेंगे एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, इसको इस सिलाई पर लेंगे, ये एक्स्ट्रा वाला और ये सीधे वाला। बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। फिर चार उल्टे, फिर दो फंदे पर डिजाइन बनाते हुए ग्यारहवीं सिलाई को कंप्लीट कीजिए। तो ये देख लीजिए, ग्यारहवीं सिलाई को मैंने कंप्लीट कर दिया है। लास्ट में भी हमारे चार ही फंदे उल्टे आए हैं। बारहवीं सिलाई उल्टी साइड से, इसे भी देख लीजिए एक बार। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसको आप उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागा पीछे करेंगे और एक फंदा हम यहाँ पर सीधा बनाएंगे। अब देखिए ये डिजाइन वाला फंदा और ये दो सीधे, इनको हमें ट्विस्ट करना है। तो इस फंदे को आप पहले इस तरह से खींच के लूज कीजिए, क्योंकि अगर सीधी साइड से डालोगे तो ये आपको बहुत टाइट लगेगा। और फिर अगली साइड से इस डिजाइन वाले फंदे में सिलाई डाल के ये जो दो सीधे वाले हैं इन दोनों फंदों को आप उतार दीजिए। ऐसे उतार के इस हाथ की सिलाई पर डालिए और इसको पीछे से लाकर अब आप आगे कर दीजिए। और ये जो तीन फंदे अभी ट्विस्ट किए, इन तीनों को हमें सीधा बुनना है। तो इनको हम देखिए इस तरीके से थोड़े टाइट हो जाते हैं ट्विस्ट करने पर। एक, दो, गिन के बनाइएगा आप इनको, दो का एक ना होने पाए। और ये हमारा तीन। अब देखिएगा ये डिजाइन वाला और ये दो सीधे वाले, इन फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो इसे छोड़कर दो सीधे वाले में ऐसे सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और यहाँ आगे कर लेंगे। इन दोनों को हम यहाँ पर लाएंगे। अब एक, दो और ये तीन फंदे सीधे। फिर से ये दो सीधे हैं और ये डिजाइन वाला है। डिजाइन वाले को ऐसे लूज कर लीजिए, फिर आगे से सिलाई डालकर इन दोनों को उतारिए, यहाँ डाल दीजिए, इसको यहाँ पर लाइए। अब देखिए एक, दो और ये तीन। अब ये डिजाइन वाला दो सीधे, दो सीधे में सिलाई डालेंगे, डिजाइन वाले को उतार कर ऐसे सिलाई पर डाल देंगे, इनको इनके आगे कर देंगे। अब एक, दो और ये तीन फंदे सीधे। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पर डालिए, कैप पे, मफलर पे, सभी पे बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लगता है। अब ये जो हमारा डिज़ाइन वाला फंदा है आगे से लेंगे, इन दो को उतारेंगे और यहाँ डाल देंगे। और ये आ गया इधर, तीनों को सीधा बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब ये डिजाइन वाला है, इसे छोड़ देंगे, सीधे दो फंदे में सिलाई डालेंगे, डिजाइन वाले को उतार कर फ्रंट वाली सिलाई पर, और इनको हम आगे ले आएंगे। अब एक, दो और ये वाला तीन फंदे सीधे। अब ये दो सीधे हैं और ये डिजाइन वाला है, इसको ऐसे लूज करेंगे, फिर आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो को उतारेंगे, अपनी तरफ वाली सिलाई पर डालेंगे, फिर पीछे से लाएंगे और आगे कर देंगे। एक, इन फंदों को हमें अब सीधा बुनना है।
एक और ये देखिए दो और ये तीन। अब ये डिजाइन वाला है, इसको तो हमें छोड़ देना है और दो सीधे में सिलाई डालनी है। इसको यहाँ पर ले आएंगे, इन दोनों को आगे कर देंगे। अब एक, दो और ये तीन। अब लास्ट में बच गए दो फंदे, एक को सीधा बुनेंगे और एज स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो देखिए बहुत ही सुंदर सा हमारा उभरा हुआ डिजाइन बनता चला जाएगा। कैप पे, मफलर पे, शॉल पे, स्टोल पे, sweater पे, jacket पे, किसी पर भी डालिए, बहुत प्यारा लगेगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए पहला फंदा एज स्टिच, दो फंदे सीधे, चार उल्टे, दो सीधे, चार उल्टे, दो सीधे, ऐसे हमारा ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल की सारी वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.